यह है कि चुकि लड़की पोर्ते परिवार की है गोर्ण समाज की और यदि लड़कियां साधी होके जाती है तो उनका गोत्र बदल जाता है अब उनको सीधे सीधे संकर कमर दिखना चाहिए अरचाना संकर कमर चुकि इससे हमारे समाज को एक अपमान महसूस करना पड़ रहा है इसलिए हमारे हाँ समाजवादे इसका विरोध अंतर विरोध है मैंने भाजपा इस समय चुकि हम लोगों का महा गड़बंधन का अंदुलन सुरूब 2019 का भी से है कि लगता है कि ये सरकार फिर से आ गई तो समविधान जैसे अभी समविधान जलाया गया तो ये समविधान संसोधन कर देंगे जब हमें बोड देने का अधिकार यह नहीं होगा तो ये क्या ताना साह लाकर के यहां राज्टंत्र लाना चाहते हैं और इसलिए हमारा तो जिटने गड़बंधन में आएंगे जैसे अभी हमारा समाजवादी पार्टी के साथ अखले स्यादाव के साथ संधीर हमने कहा गडबंधन चुकि गुनवाना में साधी की दिन होती है तो इसलिए मैंने कहा गडबंधन मैं स्विकार नी करूंगा संधीर हमारी जो ही है इसको महा संधी के रूप में हम छोटे-छोटे जितने हैं कि देश को बचाना है तो भाजपा सरकार को खाड़ के पड़ेगा और अरजना पूरते जी यहां पूरी तरह से आसफल रहेंगी हमने कहा था हम से पत्रकारों ने पूछा था मैं कहा जिस तरके से वो धान का मुल्य बढ़ाने पर एक सपत पत्रा हाई कोट में पेस किया वैसी एक सपत पत्रा मैंने हाई कोट में पेस करे पर उस स्वस्थनी ब्यान देते हैं और जंता को गुमराह करते हैं कि जंता ने मुझे यहां बुलाया है तुम जबर्दस्ती यहां पर कहीं रास्ता ने मिला तो पहले एलान किये थे कि हम मुख्यमंत्री जहां से लड़ेगा वहां से हम चुनाओ दढ़ेंगे कांग्रेस वाले हमात्र हमको तीन सीट दे रहा है थे 36 गड़ में क्या मैंने इतना मेहना किया है एक पार्टी बना जाया है तो मेरा मुल्यांकन खाली तीन सीट का है और इसलिए हमने हमें जो सम्मान दिया जो हमारे घर में आए हमने दिल्दी में भी कहा था सरद्यादा जी देखना है इनके साथ समझेता कर ले लेना है हमने का ठीक है क्या मोन के दरवाजे जा underm हमारे प्र्टा थक्ष जी इनके प्रांदा द्ड़क्स कि बार कम 2-3 बार गहें हैं पर बारबार पुनियाजी शापते रहें केहम लब्गे शिट में लड़ेंगे त्रूंब होकर के त्लाखों के उतरना पड़ा और जो हमें सम्वान देता है उसके साथ हम भी समाजवादी पार्टी के साथ एक संधी कर दिये हैं और दोनों मिल करके उनको हम 18 चिड़ दिये हैं अभी तक के अभी मेरे निकलने के बाद रायपूर का जितना भी कई प्रत्यासी आ रहा हैं और भी बढ़ सकते हैं और हम यह तनमन धन से यह जो समझ यह जो हमारा है उसे निर्वान करने का